नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ रेलवे का दिग्गज सेक्टर, मतलब गवर्नमेंट पीयूसी सेक्टर है। तो जो सेक्टर के बारे में आज बात करूंगा वो आप पहले ही उसका नाम बता दूं, RVNL रेलवे विकास निगम लिमिटेड। तो इस कंपनी के बारे में क्यों बात कर रहा हूँ वो भी जान लीजिए, क्योंकि कंपनी का जो एक सबसे बड़ा न्यूज़ आया है और इसी के न्यूज़ के चलते हुए कंपनी ने अच्छा खासा रैली पिछले दिनों में किया था। तो आज के दिन थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला करीबन वन परसेंट का, और पिछले दिनों में करीबन सात से आठ परसेंट का रैली दिखाया कंपनी। तो कितना ज़बरदस्त रैली दिखाया उसका जो मेन रीज़न है, उसका जो मेन कारण है, उसके बारे में डिटेल्स में बात करूंगा। और फ्यूचर में कितना दूर तक इसका स्टडी रहेगा, मतलब कितना दूर का दूर तक इसका टारगेट रहेगा, उसके ऊपर भी डिटेल्स में आपको बताऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल भी कर दीजिए, क्योंकि आपको daily basis stock market news और अपडेट चाहिए तो मेरे चैनल में बने रहिए। पहले आपको दिखा देता हूँ कंपनी का फाइनेंशियल रिपोर्ट के बारे में, क्योंकि सबसे पहले मैं फाइनेंशियल रिपोर्ट क्यों दिखाता हूँ आपको, आ, मेरा आप पुराना आ, मतलब इस चैनल में पुराने से है तो आपको जरूर पता है, क्योंकि मैं हर बार यही कहता हूँ कंपनी का परफॉर्मेंस उसका फाइनेंशियल रिपोर्ट से ही पता चल जाता है। तो कंपनी का नाम मैं पहले आपको आ, बता चुका हूँ, RVNL है। तो गवर्नमेंट सेक्टर का आ, मतलब शेयर है और इसमें थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना जरूरी है, क्योंकि ये जो गवर्नमेंट सेक्टर का जितने सारे शेयर होता है वो अच्छा खासा रैली नहीं दिखाते, क्योंकि गवर्नमेंट सेक्टर में धीरे-धीरे काम होता है और इसका इम्पैक्ट इस शेयर के ऊपर भी पड़ता है। तो आप लॉन्ग टाइम इन्वेस्टर है तो आपको जरूर होल्ड करना पड़ेगा और ज़्यादातर पेशेंस रखना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए रेवेन्यू के बारे में बात करें तो 2017 में करीबन 6000 करोड़ का रेवेन्यू, 18 में 79,500 और 19 में 10,000, 20 में 14,000 और 21 में 15,400 का रेवेन्यू। नीट प्रॉफिट के बारे में बात करूँ, यहाँ पे देखिए नीट प्रॉफिट कितना ज़बरदस्त प्रॉफिट। देखिए कंपनी जितना सारा कंपनी है आपको सब सबसे पहले फाइनेंशियल रिपोर्ट देखना होगा, क्योंकि कंपनी का परफॉर्मेंस फाइनेंशियल रिपोर्ट में ही आपको पता चलेगा। क्योंकि इस तरीके से चार्ट पैटर्न जब बनते हैं ना इस तरीके से, तो आपको समझ में आ जाएगा क्योंकि कंपनी अच्छा खासा रैली जरूर फ्यूचर में दिखाएगा, क्योंकि अभी भी परफॉर्मेंस ज़बरदस्त हो रहा है। देखिए गवर्नमेंट सेक्टर के प्रोजेक्ट है वो तो एक बात है, साथ ही साथ कंपनी का जो परफॉर्मेंस है, मतलब इस सेक्टर का जो परफॉर्मेंस है बहुत ज़बरदस्त है। आप देख सकते हैं 2017 में 381, 18 में 469 और 19 में 589, 20 में 769, 21 में 922। तो ओवरऑल बात करूँ कंपनी का परफॉर्मेंस ज़बरदस्त है। मतलब ईपीएस भी देख लीजिए 4.42 रुपीज़ है। रिटर्न ऑफ इक्विटी भी देख लीजिए 16 रुपीज़ पर शेयर में आपको रिटर्न ऑफ इक्विटी भी मिल रहा है। और डेप्थ ऑफ इक्विटी अब देख लीजिए कंपनी के पास, मतलब इस सेक्टर में इस कंपनी के पास सिर्फ वन परसेंट का डेप्थ है, तो वो भी काफ़ी है, वन परसेंट भी काफ़ी होता है। तो आप प्रोमोटर देखिए, प्रोमोटर को गवर्नमेंट खूब प्रोमोटर है और 78% होल्डिंग करके रखा है। तो यहाँ पे आपको एफ आई के पास जो मतलब शेयर होल्डिंग दिखेगा वो पॉइंट टू फाइव परसेंट। तो डी आई के पास यहाँ पे देखिए nine point two seven percent, public के पास देखिए ट्वेल्व परसेंट और अदर्स के पास यहाँ पे होल्डिंग नहीं है। मतलब आपको एफ आई और डी आई में कम क्यों देखने को मिला इसके बारे में मैं एक बात, एक बार बता दूं, क्योंकि देखिए कंपनी जिस तरीके से काम करते हैं और जिस तरीके से अपटेन में जाते हैं, मतलब प्रॉफिट रिटर्न ऑफ इक्विटी देते हैं, तो इस हिसाब से इस, इस टाइप स्टॉक में एफ आई एस और डी आई एस इन्वेस्ट ज़्यादातर नहीं करते, क्योंकि उसका जल्द से जल्द प्रॉफिट चाहते, चा, चाहना होता है। क्योंकि जितने सारे म्यूचुअल फंड होते हैं कि उस वो इस टाइप स्टॉक से दूरी रहता है, क्योंकि उसको अच्छा खासा रिटर्न और जल्द से जल्द रिटर्न मिले उस टाइप स्टॉक से वो बने रहते हैं। तो इसी के लिए एफ आई एस में आपको उतना अच्छा खासा यहाँ पे होल्डिंग नहीं देखने को मिला। डी आई के पास थोड़ा सा होल्डिंग है, फिर भी देखिए 2020 में आ, करीबन 20 के दिसंबर क्वार्टर में वो one point two one two percent का होल्डिंग था। अभी देखिए F I S D I S माल बहुत धीरे धीरे बढ़ा रहा है, क्योंकि 9.43 करीबन 10% का यहाँ पे होल्डिंग बढ़ा चुके हैं। तो क्योंकि जितने सारे न्यूज़ आ रहे हैं RVNL में और I C T C तो रॉकेट बन गया आप तो पहले दिख चुके हैं, तो इसका जो न्यूज़ है उसके बारे में भी आपको एक बार दिखा दूँ। यहाँ पे देखिए मैं I I F L securities site से ओपन करके रखा हुआ न्यूज़ के बारे में, मतलब आर्टिकल के बारे में। इस आर्टिकल आप खुद जाकर सर्च कर सकते हैं I I F L securities site से। तो ये देखिए, ये, इस ये बात आपको पूरा डिटेल्स में यहाँ पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए आर वी एन रेलवे विकास निग, मतलब निगम लिमिटेड सेवन परसेंट जाम हुआ है पिछले दिनों में, मैं उसी के बारे में बात कर रहा हूँ। देखिए जो रिपोर्ट है वो सेवन सितंबर का है और आज मैं वीडियो बना रहा हूँ एट सितंबर में, तो एक दिन डिले हो गया, इसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। और क्योंकि थोड़ा सा टेक्निकल इशू था इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पाया। तो यहाँ पे देखिए जो RVNL का जो न्यूज़ है उसी के बारे में देख लेते हैं। RVNL किसके साथ आ, आ, मतलब मी M O U, M O U जो होता है एक्चुअली कोई भी आ, किसी के साथ काम करना होता है तो उसको पहले एम ओ you submit करना होता है। तो एम ओ you successful मतलब सक्सेसफुल हो चुके हैं, एन एच ए आई से जुड़ जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं पूरा डिटेल्स में आपको दिखा देता हूँ। देखिए RVNL मतलब railway Vikas Nigam limited has entered into a M O U with N H A I. यहाँ पे देखिए responded of national highway logistic management limited. तो एक्चुअली नेशनल हाईवे बनाने का जो, जो कंपनी है उसी के बारे में यहाँ पे बता रहा है। तो यहाँ पे आप खुद देख सकते हैं नेशनल हाईवे के जो प्रोजेक्ट कंपनी बनाते हैं उसी के बारे में यहाँ पे बात कर रहे हैं। और यहाँ पे देखिए जो लॉजिस्टिक जो कंपनी है उसी के साथ काम करेंगे, इसी के लिए मोस्ट जो एग्रीमेंट होता है वो उसको सबमिट किया है। The company trade on Tuesday ended 31.40। तो आज के दिन कितना प्राइस चला उसके बारे में एक बार पहले आपको दिखा दूं। आज के दिन जो प्राइस है अभी देखिए 31.15 आज के दिन प्राइस है। तो पिछले दिनों में जो हाई किया था वो 31.60 है, 60 था। तो 60 यहाँ पे देखिए जो बताया गया है 31.40 क्लोजिंग हुआ था। पूरा प्राइस ऑफ 2.01 पॉइंट मतलब दो रुपया भाग चुके थे पिछले दिनों में, करीबन 6.89% का जाम, मतलब करीबन देखा जाए 7% का जाम यहाँ पे हुआ था। तो इसी के चलते हुए इस जो न्यूज़ है इसी के चलते हुए इस कंपनी ने अच्छा खासा रैली दिखाना स्टार्ट किया। तो ये जो प्रोजेक्ट है हाईवे के साथ जो रेलवे सेक्टर भी हाईवे के साथ काम करेंगे, तो इसी ये जो प्रोजेक्ट है इस प्रोजेक्ट में कंपनी को बहुत अच्छा खासा फायदा मिलने वाला है फ्यूचर में। देखिए कंपनी जब खुद का सेक्टर में काम कर रहे हैं और साथ ही साथ दूसरे सेक्टर में भी काम करेंगे तो ऑब्वियसली कंपनी का ग्रोथ तो होगा ही, साथ ही साथ प्रॉफिट भी ज़्यादा जनरेट होगा और प्रॉफिट ज़्यादा जनरेट होगा सबसे फ़ायदा मिलेगा शेयर होल्डर को, क्योंकि वो शेयर खरीद के रखा है तो उसको ही फ़ायदा मिलेगा ना। तो ये ये जो न्यूज़ है इसी के न्यूज़ के चलते हुए कंपनी ने अच्छा खासा रैली दिखा है। मैं एक बार चार्ट पैटर्न के ऊपर जाता हूँ, देखिए मैं आज के दिन का दिखा दूँ तो करीबन वन परसेंट का डाउन, क्योंकि देखिए प्रॉफिट बुकिंग तो होगा, कोई एक देखिए एक दिन न्यूज़ आ जाएगा उसका मतलब सेकंड दिन में वो न्यूज़ के चलते हुए थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग तो दिखाएगा ही, क्योंकि जितना पिछले दिनों में जितने सारे खरीदारी हुए थे तो वो प्रॉफिट बुकिंग तो होगा ही। तो इसी के लिए देखिए जो कल का दिन, कल यहाँ पे देखिए सितंबर से कल के दिन में दिखा देता हूँ, यहाँ पे यहाँ पे सेवन परसेंट का यहाँ पे आपको जाम देखने को मिला पिछले दिनों में। तो आज के दिन थोड़ा सा गिरावट है, करीबन यहाँ पे देखा जाए पॉइंट वन परसेंट का गिरावट। पाँच दिन का चार्ट पैटर्न बन तो दस परसेंट का रिटर्न। देखिए कंपनी रिटर्न खराब नहीं दे रहा है। अब एक साल में चार्ट पैटर्न देखेंगे तो फोर्टी एट मतलब फिफ्टी परसेंट का रिटर्न यहाँ पे एक साल में कंपनी दे चुके हैं। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ओपन कर दो तो फिफ्टी सेवन परसेंट का रिटर्न। देखिए इतना छोटा स्टॉक, इतना छोटा कंपनी आप, आ, आपको फिफ्टी सेवन परसेंट रिटर्न दिया है, मतलब आप समझ समझिए कंपनी ज़बरदस्त है। फ्यूचर में आपको लॉन्ग टर्म के लिए सोचना चाहिए। देखिए आप थर्टी रुपीज़ का शेयर अब आप कहेंगे कि तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ रुपया चल जाएगा एक साल के अंदर, तो ये नहीं होगा, कभी भी नहीं होगा, क्योंकि कंपनी को टाइम देना पड़ेगा। देखिए कभी भी नहीं होगा ये बात भी सही नहीं है, हो जाएगा। फिर भी देखिए गवर्नमेंट सेक्टर का स्टॉक जो जितने सारे पीयूसी सेक्टर्स होते हैं वो सेक्टर उतना अच्छा खासा भागते नहीं, धीरे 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 ग्रोथ होता है। तो रेलवे सेक्टर से जुड़े हुए कंपनी फ्यूचर के लिए आपको ज़बरदस्त रिटर्न जरूर मिलेंगे। आपको सिर्फ दस साल और पंद्रह साल वेट करना पड़ेगा, तभी आपको अच्छा खासा अच्छा खासा आपको रिटर्न मिलेंगे। तो इसके ऊपर होल्ड करना, पेशेंस के साथ बने रहना। अभी तक फेस इशू बाई नहीं किया तो फेस इशू आप बाइंग कर सकते हैं। देखिए मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं है, मैं आपको सिर्फ स्टडी पर्पज़ में बता रहा हूँ।
मेरे जो स्विंग ट्रेडिंग का जो कॉल था वो three thirty rupees seventy thirty rupees seventy पैसे के ऊपर था। उसके बाद देखिए कितना अच्छा खासा रैली देखा, फिर भी देखिए थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग हो रहा है, फिर भी अप टेन करीबन देखा जाए इसका जो टारगेट हमारा यहाँ पे दिया गया है वो टारगेट करीबन आपको मान के चलिए थर्टी फोर रुपीज़ तक जाने वाला है, ठीक है। तो आप देखिए ये जो टारगेट है इस टारगेट को फॉलो मत करिए, आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है तो आप लॉन्ग टर्म के लिए सोचिए। तो मेरा कहने का मतलब आप समझ चुके हैं। तो आप शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो नीचे लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, टेलीग्राम का ग्रुप दिया गया है, उसमें जाकर ज्वाइन हो जाइए, आपको डेली बेसिस कॉल मिलेगा, वहाँ से आप प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो आशा करता हूँ पूरा डिटेल्स आपको जानकारी मिल चुका होगा। तो जल्द से जल्द इस वीडियो को सारे दोस्तों को शेयर करिए और मेरे चैनल में आप सब्सक्राइब नहीं करते तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले स्टॉक अगले न्यूज़ लेकर, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।